नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्याम भाटिया और आप सभी का स्वागत है eacademy 123 पर। आज हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस के बारे में कि जो कि jee2019 का मैंने ये वेबसाइट ओपन कर रखा है और यहाँ पर आपके सामने लिखा हो फिल एप्लीकेशन फॉर्म और ये सारे इंस्ट्रक्शंस है और ये कॉमनली जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी इसको होस्ट कर रही है सारी चीज़। इसके पहले मैं हल्के से आपकी बात शेयर करना चाहता हूँ स्लॉट बुकिंग को लेकर। अल्टीमेटली कि स्लॉट बुकिंग क्या चीज़ होती है, जैसे आपको स्लॉट बुक करना पड़ेगा आगे चलकर, तो कि वो स्टार्टिंग पर रखे आप स्लॉट, चाहे यानी आपका स्टार्टिंग में रखे या एंडिंग में रखे या कहीं मिड में रखे, कहाँ पर रखना है आपको ये स्लॉट। एक मिनट, ये स्लॉट कहाँ पर रखना है आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कारण इसका क्या है, क्योंकि अगर आपने स्टार्टिंग में स्लॉट रखा तो आपके साथ क्या समस्या हो जाएगी कि जो एग्ज़ाम का पैटर्न है उसको एनालिसिस करने वाले जैसे कोचिंग इंस्टीट्यूट है, आप है या जो भी और लोग यूट्यूब से है, हर जगह से कहीं ना कहीं आपके पास एक एनालिसिस आ जाएगा कि इस सेक्शन से इतने क्वेश्चंस आ रहे हैं, उनको ऐसे और अटेंड करना है और उनका वेटेज इतना है, इस इस टॉपिक पर वो इतना फोकस कर रहे हैं। ये एक, एक एनालिसिस आपके पास आ जाएगा लगभग दो चार दिन में कि ये एग्ज़ाम जो आ रही है N T A national testing agency organise करवा रही है, तो इनका एटीट्यूड क्या है, जो उनका पेपर सेटर है उनका माइंड किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, वो क्या चीज़ टटोलना चाह रहा है, ये आपको स्टार्टिंग में मालूम चल जाएगा दो चार दिन स्टार्टिंग में। तो आपको स्टार्टिंग के दो तीन दिन के स्लॉट बुक नहीं करना, ये ऑप्टिमम रहेगा। अगर दो तीन दिन बात करते हैं आपका तो वो अच्छा रहेगा। यानी जैसे लगभग कब से स्टार्ट हो रहा है, छः से स्टार्ट हो रहा है, सिक्स जन आप टू थाउजेंड नाइनटीन से अगर स्टार्ट हो रहा है आपका, तो आप लगभग नौ या, या दस जन के बाद लगभग सत्रह अठारह तक आप रख सकते हैं या पंद्रह तक रखिए, लगभग आपके पास पाँच दिन का टाइम है। अगर इसके अंदर कोई आप रखते हैं स्लॉट तो मिड में रखेंगे तो उससे, उससे क्या रहेगा, आपको ये फ़ायदा आ जाएगा कि आपको अल्टीमेटली वो, वो चीज़ समझ में आ जाएगी कि आखिर प्रोसेस को लेकर और जो भी उनके डूज एंड डोंट्स है और जो एग्ज़ाम का पैटर्न है, स्ट्रक्चर है, एनालिसिस है, ये सारी चीज़ें आप तक पहुंच जाएगी। तो ये एक फ़ायदा है। और अंत में इसलिए नहीं रखना है क्योंकि आखिरी में अगर रखें तो वो अगर चांसेस रहते हैं कि आपके जो एग्जामिनेशन का क्वेश्चन पेपर है वो हार्ड हो सकता है और उस अनुपात में आपकी प्रिपरेशन हार्ड नहीं रहती। यानी अगर मान लो कि टेन परसेंट उन्होंने हार्ड पेपर कर दिया तो आपकी जो प्रिपरेशन हो रही है वो टेन परसेंट नहीं इंक्रीज़ कर पाई, क्योंकि लगभग दस से बारह दिन में क्या इंक्रीज़ कर लोगे आप, जो कि लगभग साल भर में इंक्रीज़ नहीं कर पाए, तो आपका लगभग एक या दो परसेंट दस बारह दिन में इंक्रीज़ होगा और उन्होंने मान लिया कि दस परसेंट अगर पेपर को हार्ड कर लेते तो, तो आपके लिए दिक्कत हो सकती है। इसलिए लास्ट को आप अवॉइड करें जहाँ तक हो सके वहाँ तक, और स्टार्टिंग को भी आप जानने के लिए अवॉइड करें। हाँ, मिड का जो आपके लिए दी बेस्ट रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं अब अपना। सबसे पहले ये, ये आपके पास जेईई मेन का वेबसाइट ओपन है। सबसे पहले यहाँ आना और फिल एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना। जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने जस्ट ओपन होके आ जाएगा ये वाला कि न्यू कैंडिडेट के लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना है, जो कि तीन सिंपल स्टेप में होगा। Fill application form, upload scan images, अगर आप कैटेगरी में आते हो तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट, और अगर जनरल में है तो आपके पास आपका स्कैन फोटोग्राफ्स पासपोर्ट साइज़ का, जिसका साइज़ कितना है वो अपन इसके इंस्ट्रक्शंस में आगे बात करेंगे। और आपका सिग्नेचर भी स्कैन होने चाहिए, वो उसका भी फॉर्मेट जो जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट होना चाहिए, और उसकी साइज़ भी अपन आगे चल के इस वीडियो में बात करेंगे। तो ये आपको देखना, तो इसको लास्ट तक देखिएगा ताकि अपन स्टेप बाय स्टेप बात करें। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये कि अगर न्यू कैंडिडेट आप लॉगिन हुए हो तो आपको यहाँ से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करना है। उसके बाद अपलोड इमेजेस, तो उसमें मेनली तीन इमेजेस है, जैसे कि फोटोग्राफ, सिग्नेचर और कास्ट सर्टिफिकेट, और भी जो रिक्वायरमेंट होगा वो आपको अपलोड करना, और उसके बाद फीस पे करना है। तो ये जो आ, लिखा हुआ नेशनल टेस्टिंग एजेंसी और जो M H R D ministries को होस्ट कर रही है, तो ये सब कुछ है। तो अब अब अपन चलते हैं, तो इसको आगे हटाते हैं और यहाँ पर आपको आना है अप्लाई फॉर JEE 2019 पे जैसे क्लिक करेंगे आप तो आपके इसकी इस इस इंटरफेस पे आ जाएगा, नहीं ये नेविगेशन पर आ जाएगा। और यहाँ पर मैं जूम करता हूँ तो ये सारे इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं, लेकिन अगर ये तो सिंपल सिंपल है, मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ हिंदी में। अल्टीमेटली क्या है कि अगर आप सिंपल पेपर अगर एक ही दे रहे हो बी बी टेक के लिए, तो आपके पास जो पाँच सौ रुपये में रहेगी। जनरल के लिए आपकी जो एप्लीकेशन जो अमाउंट है वो, और अगर आप एस सी एस टी में आते हैं तो ढाई सौ रुपये रहेगी, टू फिफ्टी। और अगर बी बीटेक के साथ आर्किटेक्चर का भी लेना चाहते हैं, यानी प्लानिंग का जो रहता है वो भी, क्योंकि इसका बहुत अभी स्कोप आने लगा, क्योंकि मल्टीनेशनल कंपनीज आ रही हैं और उनको भी डिज़ाइनर वगैरह की बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ रही है, तो वो ये भी बहुत अच्छा प्लेसमेंट देने वाला सेक्टर है, तो आप इसको भी साथ में रख सकते हो। इस, इसके लिए मैं अलग से वीडियो लॉन्च करूंगा आपको समझने के लिए कि इस सेक्टर की संभावना और पॉसिबिलिटीज़ क्या क्या है, तो उस पर अपन आगे बात करेंगे। लेकिन राइट now अपन इसी मुद्दे पर बात करते हैं। तो ये है, इसके लिए अगर दोनों पेपर आप करते हो आपको तो नौ सौ रुपये जनरल ओबीसी में लगेंगे आपके इस आपकी एप्लीकेशन फ़ीस। और अगर S C S T P W T girls या ट्रांसजेंडर हो तो आपको साढ़े चार सौ रुपये लगेंगे। अगर और ये तो आपके लिए है नहीं, ये तो जो उन लोगों के लिए है जो फॉरेन के स्टूडेंट हैं, तो इनको छोड़ देते हैं। अब अपन आते हैं अपने पास, ये एक आपको एप्लीकेशन फिल करना है। फिल करने के बाद आपको उसमें जो पासवर्ड आप डालेंगे वो आपको याद रखना है आगे के लिए, यानी फ्यूचर एस्पेक्टों के लिए। और फिर मैं इसका इसमें तीन डॉक्यूमेंट उसने एक्सप्लेन कर रखे हैं। तो एक तो scan photograph and signature should be जेपीजी है, जेपीईजी है तो अपन बात कर चुके हैं। और जो साइज़ है आपका वो 10 के बी से 200 के बी के बीच में होना चाहिए आपके पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ का। और सिग्नेचर का आपके पास होना चाहिए 4 के बी से लगाकर 30 के बी तक का, ये आपके सामने स्पष्ट लिखा है 4 के बी से लगाकर 30 के बी तक। और अगर फोटोग्राफ से की अपन बात करें पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ तो ये है, और आपको फॉर्मेट जेपीजी और जेपीईजी में होना चाहिए। और उसके बाद अगर आप आपके सिस्टम या कंप्यूटर से अगर आप कर रहे हो तो आपके पास डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड वगैरह वगैरह ये चीज़ होनी चाहिए। और अगर कहीं एम पी ऑनलाइन वगैरह या जो भी जो साइबर कैफ़े वाले वगैरह होते हैं उनमें अगर जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं, उनके पास तो उनका रहता है तो वो आपको फ़ीस पे कर देंगे। और ये सब कुछ करने के बाद, और ये तो पासवर्ड के इंस्ट्रक्शन है, उसके बाद अंत में पहुंचने के बाद आपको आना है प्रोसीड टू अप्लाई ऑनलाइन। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप एक दूसरे विंडो पर नेविगेट हो जाएंगे, जहाँ पर ये इसको मैं सबसे पहले आई ये चेक बॉक्स है, इसका एग्रीमेंट पे साइन कर लेता हूँ। और उसके बाद आप आ जाते हैं इस, इस नेविगेशन पर, जहाँ पर ये आपको स्टेट कोड आप एलिजिबिलिटी, जैसे मान लो कि आपका हो गया क्या आंध्र प्रदेश मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपका जो बोर्ड कौन सा ट्वेल्थ बोर्ड है या जो भी है, एन आई ओ एस है या जो भी है, तो वो आपको सिलेक्ट कर लेने का है। तो मैं भी मान लो कि आंध्रा बोर्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद आपका सिलेक्ट आइडेंटिफिकेशन क्या है, जैसे आधार कार्ड या student ID, passport, ration card वगैरह जो है, तो मैं आधार कार्ड नंबर सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद वो यहाँ फिल करना है आपको, और क्योंकि मुझे तो फॉर्म फिल नहीं करना, मैं तो जस्ट एक्सप्लेन कर रहा हूँ, इसलिए मुझे कुछ करना नहीं है। और यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा और उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ ये सब कुछ सिलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपको कैप्चा फिल करना है और नेक्स्ट पर नेविगेट हो जाना है। और ये इसके अंदर ये जो आपकी एकेडमिक इन्फॉर्मेशन से, पर्सनल इन्फॉर्मेशन से वो लोग मांगते हैं अल्टीमेटली, क्योंकि आपको रिकॉग्नाइज़ करना है एक राष्ट्रीय स्तर के एग्ज़ाम के लिए, तो वो सारी चीज़। और इस, इसमें आगे जैसे जाएंगे तो आपकी इमेज वगैरह सारे कुछ मांगेगा वो स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि मैं तो जस्ट उसको फिल नहीं कर रहा हूँ तो मैं उसका कोई अर्थ नहीं निकल रहा है। और आगे आएंगे आपको तो आपको, आपको जस्ट फीस पे करना है, ये फीस पेमेंट है। और उसके पहले आपको ये यहाँ पर आना है, जो इमेजेस अपलोड करनी है ये, और उसके अंदर अगर कास्ट है ये हो, जो भी अगर रिक्वायरमेंट इमेजेस वगैरह होगी वो आपको कर देना है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, तो सब कुछ आसान रहता है, सब सब कुछ यूज़र फ्रेंडली है, आप आसानी से फिलअप कर सकते हो। लेकिन आपको बस यही एक चीज़ ध्यान रखनी है अल्टीमेटली कि आपका जो स्लॉट बुकिंग है उसको थोड़ा सा ध्यान से फिल करना है। अगर उस, उस चीज़ में थोड़ा बहुत तो आपकी जो जितनी भी प्रिपरेशन है वो सब कुछ अफेक्ट हो सकती है, इसलिए आप इस चीज़ का ध्यान रखें। और अगर N T A national testing agency पहली बार अगर ऑर्गेनाइज कर, करवा रही तो हम अनुभव कहते हैं कि अगर कोई भी एजेंसी पहली बार ऑर्गेनाइज करवाती है तो वो हर चीज़ को थोड़ा सिंपल लेके चलती है, क्योंकि एज ए स्टार्टिंग लेवल पर है, तो ये आपके लिए एक अवसर भी है कि ये जो आपका क्वेश्चन पेपर सिंपल आने की पॉसिबिलिटीज़ है, तो आप वो भी आपके लिए अच्छा रह सकता है। तो मैं कहना चाहूँगा आगे भी इस, इस टाइप के वीडियोज़ से हम मिलते रहें, तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिए और वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक भी करना न भूलें। Thank you, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।